Welcome to new lesson. कल के लेसन में आपने समझा था अबाउट google shopping ads. मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया था अबाउट google shopping ads. आज के लेसन में हम समझेंगे कि google shopping ads रन करने से पहले आपको किन किन चीजों का ध्यान देना है, क्या क्या चीजें आपके पास होनी चाहिए। तो देखो, अगर आप google shopping ads रन करना चाहते हो तो सबसे पहले तो आपके पास एक ई कॉमर्स वेबसाइट होनी चाहिए, ठीक है। अगर ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है तो google shopping ads रन करने का कोई फायदा नहीं है। आपकी जो ई कॉमर्स वेबसाइट है वो किसी भी प्लेटफॉर्म पे हो सकती है, वो shopify पे हो सकती है, वो मैजेंटो पे हो सकती है, वर्डप्रेस पे हो सकती है, वो किसी भी प्लेटफॉर्म पे हो सकती है। हम जो सीखेंगे वो सीखेंगे वर्डप्रेस के लिए। सेम प्रोसेस है बाकी हर किसी प्लेटफॉर्म पे, राइट। सेम वहां से भी आप प्लगइन लेके सेम काम कर सकते हो जो हम वर्डप्रेस पे सीखेंगे, राइट, या फिर आप अपने डेवलपर की हेल्प ले सकते हो। तो सबसे पहले तो आपके पास होनी चाहिए अपनी ई कॉमर्स की वेबसाइट। दूसरी चीज आपके पास क्या होना चाहिए, गूगल मर्चेंट सेंटर का अकाउंट, ठीक है जी। गूगल मर्चेंट सेंटर का आपके पास अकाउंट होना चाहिए। अगर आपको google shopping ads रन करनी है तो you need a Google merchant center account. Google merchant center account में क्या होता है, आपके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसकी information आप गूगल मर्चेंट सेंटर के थ्रू गूगल को देते हो, ठीक है। तो you need a Google merchant center account, ठीक है। अगेन क्लियर है आपको कि गूगल मर्चेंट सेंटर अकाउंट होता क्या है। तो सपोज करो आपकी ई कॉमर्स वेबसाइट है और इस पे सौ प्रोडक्ट है, है ना। तो आप इन सारे प्रोडक्ट्स की information किसे दोगे, गूगल को दोगे। वो कैसे दोगे, वो दोगे through Google merchant center account. अभी information देने के दो तीन तरीके हैं, वो हम अगले लेसन्स में सीखेंगे कि कैसे आप दे सकते हो, but you need a Google merchant center account. तीसरी चीज ऑफ कोर्स जाहिर सी बात है, आपके पास Google Ads का अकाउंट होना चाहिए, राइट। चौथी चीज, आपका जो Google Ads अकाउंट है उसका इंटीग्रेशन होना चाहिए किसके साथ, तो गूगल मर्चेंट सेंटर के साथ। Google Ads अकाउंट और आपका गूगल मर्चेंट सेंटर अकाउंट का इंटीग्रेशन होना चाहिए, राइट, ताकि जो भी आपके मर्चेंट सेंटर में information है, जो भी प्रोडक्ट्स की information है, वो गूगल फेच कर सके, राइट। देन आपका जो गूगल एनालिटिक्स अकाउंट है उसको आपको तैयार करना है किस चीज के लिए, एनहांस्ड ई कॉमर्स के लिए।
ठीक है जी, तो क्या-क्या चीजें चाहिए? सबसे पहले तो आपके पास ई कॉमर्स वेबसाइट होनी चाहिए, देन आपके पास गूगल मर्चेंट सेंटर का अकाउंट होना चाहिए, देन आपके पास Google Ads का अकाउंट होना चाहिए, देन आपका गूगल एड अकाउंट और गूगल मर्चेंट सेंटर अकाउंट का इंटीग्रेशन होना चाहिए, देन जो भी आपका गूगल एनालिटिक्स का अकाउंट है वो एनहांस्ड ई कॉमर्स के लिए सेटअप होना चाहिए। आपका गूगल एनालिटिक्स अकाउंट ऐसे सेटअप होना चाहिए कि वो एनहांस्ड ई कॉमर्स की इंफॉर्मेशन, जो भी ई कॉमर्स का डेटा है वो फेच कर सके। ठीक है, वो उसके लिए थोड़ी अलग सेटअप होता है, वो हम सीखेंगे आज के लेसन में वो कैसे सेटअप होता है। प्लस आपका जो गूगल एड अकाउंट है उसको आपको तैयार करना है फॉर डायनामिक रीमार्केटिंग एड्स। इसके लिए भी कुछ सेटअप होता है, वो हम सीखेंगे कि कैसे आप वो सेटअप कर सकते हो, राइट। तो अपने Google Ads अकाउंट को आपको तैयार करना है ताकि आप डायनामिक रीमार्केटिंग एड्स रन कर सको, है ना। तो ये पांच छह चीजें हैं बस जिसका आपको ध्यान देना है शॉपिंग कैंपेन रन करने से पहले। और एक और चीज जो बहुत जरूरी है, जो अभी तक मैंने बताई नहीं, आपको जितने भी आपके वेबसाइट पे प्रोडक्ट हैं उनका सही नाम और डिस्क्रिप्शन, उनका सही नाम और सही डिस्क्रिप्शन आपको तैयार करना है, राइट। देखो, जो गूगल शॉपिंग कैंपेन्स होती हैं उसमें कीवर्ड का यूज नहीं होता, तो गूगल सारी इंफॉर्मेशन फेच कहां से करता है, कैसे आपकी एड दिखाएगा? तो गूगल एड दिखाता है based on information from your product name and product description. तो अगर आपके प्रोडक्ट का नाम, प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन सही नहीं है तो जो आपकी एड है वो सही लोगों को नहीं दिखेगी। अगर एड सही लोगों को नहीं दिखेगी देन होगा क्या, आपके एड के पैसे वेस्ट होंगे। तो before you start running Google Ads, make sure कि आप एक पूरी लिस्ट कंपाइल करो जिसमें कि जितने भी आपके प्रोडक्ट हैं उनका नाम, उनका डिस्क्रिप्शन, सारी चीजें आपने सही से लिखी हुई, ठीक है। तो ये सारी चीजें होनी चाहिए आपके पास before you start running Google Ads, Google shopping ads. आगे जाके हम सारी एक एक चीजों को कवर करेंगे, देखेंगे कि कैसे सारी चीजें हमें करनी है, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.